हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? आप सबको मेरा नमस्कार। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ आलू मटर और पालक की बहुत ही टेस्टी और आसानी से बनने वाली रेसिपी। और फ्रेंड, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनने वाली है, आप वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलो अभी हम सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में डाला है तेल। तो यहाँ पर मैंने लगभग तीन चम्मच तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा और एक चुटकी हींग। और जीरा का कलर चेंज हो गया है। इसमें मैं डालूँगी खूब सारी लहसुन। तो यहाँ पर मैंने नौ से दस लहसुन की कलियों को बारीक काट लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो सूखी लाल मिर्च और लाल मिर्च को मैंने दो टुकड़ों में काट लिया है। और अब इन चीज़ों को मैं थोड़ा सा कुछ सेकंड भून लूँगी। और अब मैं इसमें डालूँगी एक प्याज। तो प्याज को मैंने बहुत ही बारीक काटा है और प्याज को भी मैं कुछ सेकंड भून लूँगी। और प्याज को भूनने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने से जो सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा कलर आएगा और इसको भी मैं थोड़ा सा भून लेती हूँ। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यहाँ पर आलू। तो मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसको मैंने चौकोर टुकड़ों में काट लिया है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कटोरी मटर। तो यहाँ पर मैं फ्रेश मटर यूज़ कर रही हूँ। आजकल मटर का सीज़न है तो इसलिए मैं फ्रेश मटर यूज़ कर रही हूँ। आप भी फ्रेश मटर ही यूज़ कीजिए। तो अब मैं आलू और मटर को एक मिनट तक भून लेती हूँ। सब्जी को भूनने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैं यहाँ पर सब्जी को पाँच से छः मिनट तक ढक के पका रही हूँ। तो सब्जी को मैं बीच-बीच में चलाती रहूँगी जिससे कि सब्जी बिल्कुल भी जले ना। और यहाँ पर मैं सब्जी को तब तक पकाऊँगी जब तक कि आलू सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट तक पक जाए, तब तक मैं सब्जी को पकाती रहूँगी। और मैं यहाँ पर ढक के पका रही हूँ और बीच-बीच में मैं इसको चलाती रहूँगी। और फ्रेंड छः मिनट हो गए हैं और आलू बहुत अच्छे से फ्राई हो गए हैं और आलू का कलर बहुत ही चेंज हो गया है, क्रिस्पी हो गए हैं। तो सब्जी यहाँ पर सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट पक गई है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ यहाँ पर टमाटर। और मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और टमाटर को मैंने बारीक काट लिया है। और टमाटर डालने के बाद एक बार मैं इसको अच्छे से मिला देती हूँ। और अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं मसाले।
और यहाँ पर डाला है मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच डाल रही हूँ मैं मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार डाल रही हूँ नमक और हल्दी तो मैं पहले ही डाल चुकी हूँ और मसालों को मैं अच्छे से मिला देती हूँ। और फ्रेंड, नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। बहुत सारे लोग नमक मिर्च कम खाते हैं, बहुत सारे ज़्यादा खाते हैं, तो इसलिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। तो अब मैं सब्ज़ी को यहाँ पर दो मिनट तक फ्राई करती हूँ, दो मिनट तक पकाती हूँ, जिससे कि हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो दो मिनट हो गए हैं और ये देखो टमाटर बहुत अच्छे से पक गए हैं और एक बार मैं सब्ज़ी को अच्छे से मिला देती हूँ। और सब्ज़ी को अच्छे से मिलाने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पालक। तो यहाँ पर मैंने लगभग 250 ग्राम पालक लिया है और पालक को मैंने पाँच से छः बार अच्छे से धो लिया है और इसको मैंने बारीक काट लिया है और अब मैं इसको अच्छे से मिला देती हूँ। और फ्रेंड, आजकल मटर और पालक का सीज़न चल रहा है तो आप भी इस सब्ज़ी को ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये सब्ज़ी कैसे लगी है। तो सब्ज़ी को मिलाने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला। और अगर आपको गरम मसाला पसंद नहीं है तो आप इस सब्ज़ी में गरम मसाला स्किप कर सकते हैं।
और अब मैं सब्ज़ी को यहाँ पर तब तक पकाऊँगी जब तक कि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाता है। तो ये देखो दो मिनट हो गए हैं और अभी भी सब्ज़ी में पानी है। तो लगभग इसको अभी मैं एक मिनट और पकाने वाली हूँ। और एक बार मैं सब्ज़ी को अच्छे से मिला देती हूँ। और ये देखो फ्रेंड, सब्ज़ी का पानी अच्छे से सूख गया है और सब्ज़ी का कलर भी चेंज हो गया है। और अभी मैंने यहाँ पर गैस को बंद कर दिया है और अब मैं सब्ज़ी को सर्व करती हूँ। बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी है। और ये देखो फ्रेंड, हमारी गरम गरम सब्ज़ी बन के रेडी हो गई है। इसको आप चावल रोटी के साथ खा सकते हैं या आप इसको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी है।